मुझाइब दोस्तों मैं हूँ सुहेल हम्मद और एक्वेरियम गाइड के एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताγαऊँगा कि जिनको मैंने तक civ यह बड़े होते जैंगे, जिसमें यह बड़े बच्चे नजर आ रहे हैं, यह हैं तक्रीबन कोई दो हफ्थे के और कुछ थीन हफ्थे के हो गए तो ऐसे होते होते, जो पराने बच्चे होंगे, जो के 3 महीने के होंगे वो adult हो जाएंगे उसको निकाल के breeding net से निकाल के बाहर रख लेंगे और जो यह नए वच्छे आते जाएंगे तो इसमें हम डालते जाएंगे तो दोस्तों यह video इस बारे में है कि आप aquarium में guppies की breeding कैसे कर सकते हैं guppies जो है वो breeding में बहुत आसान भी है और बहुत मुश्किल भी आसान इसलिए है कि आप इसको चोटी से चोटी जगह पर जैसे प्लास्टिक का पाउल हो गया उसमें भी रख सकते हैं और मुश्किल इसलिए है कि जड़ा सा टेमपरिचर चेंज या फिर कुछ भी पानी में मिलावड गपीज के लिए खत्रा हो सकती है और गपीज मर सकती हैं खास तोर से जब इसमें बच्चे हूँ दूसरी बात किया है कि इसके लिए आपने थोड़ा सा हाइडिंग स्पेस भी बनानी है जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने कुछ पॉंसाइट प्री और यह कुछ आर्टिफिशल प्लास्टिक प्लांस लगाए में हैं तो इसमें गया हुता है कि रात को अगर यह गपी बच्चे दे भी दें और आप उसको तक्रीब जो भी गटे तक भी नहीं देखते तो बच्चों को कम असकम हाइडिंग स्पेस मिल जाती है और वो इन पौदों में छुक जाते हैं ताके यह गपी उनको खाए ना गपी वैसे भी अपने बच्चों को ज्यादा तर खाती नहीं है लेकिन मेरे पास कुछ टाइप्स ऐसी है जैसे कि अलबाइनो गपी लेती है लेकिन जब इनके पास हाइडिंग स्पेस होगी तो ज्यादा तर बच्चे उसमें से से एफ हो जाते हैं तो जैसे ही मैं सुबह एकशन करते हैं जिसमें आपकूदे कर itself ते कुछ पुदे भी रख सकते हैं बनाकिन धाकर नयरू जली नयूले रख सकते हम उठाके ऽुला है हुसकते हैं टिशक जाद 가자 कर सकते हैं लेकिन catchy लाल है दिया है कि आज़ पूदे जला काम के तो नयूंड और भी ऐखया है तो इस तरह आपके बच्चे भी सेफ रहेंगे और गपीज भी सेफ रहेंगे लेकिन बैस तरीका यही होगा कि आप एक्वीरियम में रखें ताकि आपको जो अंदर हो रहा है तो नजर आए तो दोस्तो मैं आपको कुछ अभी स्टेटस दिखाता हूँ कि मेरे पास यह कुछ गपीज हैं मेल और फीमेल दोनों कॉंटिटी तर्क्रीवन एक्वल हैं लेकिन फीमेल मेरे बार ज्यादा है आपने भी अगर ब्रीडिंग करनी है तो कोशिश करनी है कि मेल की तादा बहुत में ज्यादा है तो फीमेल को घ्यादा नी करनी देखी हैं जैसे हम इस मेल पर जाती है तो मेल उनके पीछे पर जाती है और उनके या तो ळैसको आपने की कॉंटिटी थोड़ी एक्वल रखनी है या फिर आप इस तरह भी कर सकते हैं कि मेल के मुकाबले में फीमेल को आप हाफ रख सकते हैं जैसे कि अगर आपके पास 10 फीमेल हैं तो आप 20 मेल तक रख सकते हैं उससे ज्यादा आपने मेल रखने तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि कपी मेरे पास काफी कॉंटिटी में हो गी है और साथ ही साथ इनके बच्चे भी काफी मिगदार में बढ़ गए हैं इसके साथ साथ मैं जो के एक हफते और दो हफते के बच्चे होती हैं उनको मैं निकाल के बाहर कर लेता हूं क्योंकि वह काफी बड़े हो चुके होते हैं और फिर इनके खाने के लायक कौनory गुर्प बाति साथ आपने देखा के मेरे पास मोली के बच्चे भी हैं एक से दीना पहले इसको से इन तब तक तो नहीं होगा जब तक इत फ्रह पी डाएंता बीज़ नहीं हो जाते इन इन इनके बच्चों के साथ यह नहीं रह सकते हैं तो अगर इनके बच्चे कपी utro A。 कि अ इससे बच्प भी जए रात को तो वो Mollies कर शिकार हो जाएंगे you कि इसलिए तीन महीनी की Maollies को मैं अठाके तो वापैस Maolies के साथ डालकुबा तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो, उम्मीर है आपको पसंद आई होगी, हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताके हमारी हर आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके, थैंक्यू